हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नाइन्थ क्लास के chapter one matter in our surroundings में एक टॉपिक है States of Matter की, पदार्थ की अवस्थाएँ। पदार्थ की कितनी अवस्थाएँ होती हैं, हम सभी को पता है कि पदार्थ की जो है वो तीन मेन स्टेट्स होती हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। बट साइंटिस्ट जो हैं वो इसकी फाइव स्टेट्स की बात करते हैं। ये फाइव स्टेट्स कौन-कौन सी हैं? तो जो मैटर है इसकी three states solid, liquid, gas के अलावा जो फोर्थ स्टेट है वो साइंटिस्ट्स ने प्लाज्मा के बारे में बताया है कि प्लाज्मा जो है इसकी चौथी जो है वो स्टेट है। इसके अलावा इन्होंने पांचवी स्टेट के बारे में भी बताया है, और पांचवी स्टेट कौन सी है वो है V E C, Bose Einstein condensate, Bose Einstein condensate. ये फाइव स्टेट्स के बारे में साइंटिस्ट ने बताया है। Solid state first, liquid state second, gas third, plasma और B E C, Bose Einstein condensate. इसमें मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा प्लाज्मा और बी ई सी के बारे में, पर थोड़ा सा मैं बता देता हूं कि ये प्लाज्मा जो है ये कौन सी स्टेट होती है। प्लाज्मा स्टेट में जो मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं, ये जिसको हम कण बोलते हैं हिंदी में, ये जो कण होते हैं इनकी ऊर्जा जो है वो बहुत अधिक होती है। तो मतलब क्या है ये बोलने का कि पार्टिकल जो हैं ये बहुत अधिक ऊर्जा वाले होते हैं और ये जो है ये उत्तेजित मतलब कि एक्साइटेड स्टेट में होते हैं। और ये जो है ये पार्टिकल्स हैं, एक तो इनकी एनर्जी जो है बहुत ज़्यादा होती है और दूसरा ये जो है वो आयनीकृत गैस के रूप में प्रेजेंट होते हैं, आयनीकृत गैस के रूप में। अब नियॉन बल्ब में जो है वो प्लाज्मा पाया जाता है। नियॉन बल्ब के अंदर नियॉन गैस होती है और जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी उस नियॉन बल्ब में से पास कराई जाती है तो ये जो गैस होती है नियॉन गैस, ये एकदम से जो है वो आयनाइज हो जाती है और प्लाज्मा जो है वो उसके अंदर चमकना शुरू कर देता है। इसी प्लाज्मा की वजह से जो ये जो प्लाज्मा की मैं बात कर रहा हूँ, इसी की वजह से सूर्य और तारों में भी जो है वो चमक होती है। तो इसके बारे में मैं बस इतना ही बताना चाहता हूँ। बोस आइंस्टाइन मैंने बता दिया था कि इसके बारे में जो है वो भारतीय साइंटिस्ट थे सत्येंद्र नाथ बोस, उन्होंने इसके बारे में सन 1920 में कुछ गणनाएं की थी और उसी के आधार पर अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक जो है इस अवस्था के बारे में बताया था। तो हम जो मेन इस वीडियो में बात करेंगे वो जो थ्री स्टेट्स हैं उसकी बात करेंगे, सॉलिड, लिक्विड और गैस के बारे में। सॉलिड स्टेट क्या है, लिक्विड स्टेट क्या है और गैस जो है वो क्या होती है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा सॉलिड स्टेट की। तो जल्दी से एक डायग्राम के साथ हम इसको बात करते हैं। मैं एक डायग्राम ड्रॉ करता हूं, आप इसको ध्यान से देखें। ये सॉलिड में ये जो मैं गोल गोल गोले जैसे मैं लगा रहा हूँ, ये सपोज़ ये सॉलिड के अंदर जो है ये पार्टिकल है। पार्टिकल हिंदी में कण कणों को बोलते हैं। और सबसे पहली बात कि ये जो सॉलिड होते हैं उसमें कण जो हैं वो बहुत ही पास पास होते हैं। That is very very important. ये मैंने ड्रॉ कर दिया है, ये कण हैं और आप देख पा रहे हैं कि सॉलिड में कण जो हैं वो बहुत ही पास पास होते हैं। दूसरी बात कि सॉलिड का जो है एक निश्चित आकार होता है। निश्चित आकार मतलब प्रॉपर इसकी जो है वो एक फिक्स्ड शेप होती है। क्यों फिक्स्ड होती है, मैंने पहले ही बताया गया बता दिया है कि इसके कण जो हैं वो बहुत पास पास होते हैं। दूसरा, इसकी निश्चित आकार होता है और इसके अलावा जो सॉलिड होते हैं उनको आप जो है वो कंप्रेस नहीं कर सकते हैं कम, तो इस वजह से इनकी जो है संपीड़िता जो है वो बहुत ही कम, मीन्स कि जीरो, जिसको आप बोलें नगण्य, बिल्कुल जीरो संपीड़िता होती है। इसके अलावा जो सॉलिड्स होते हैं ये दृढ़ होते हैं। दृढ़ मतलब कि बोलने का ये है कि ये इनकी शेप फिक्स्ड है, कण बहुत पास पास हैं तो ये कहीं भी फैलते नहीं हैं। नेक्स्ट सॉलिड्स में ही बात करूं मैं, इनमें विसरण जो है वो बहुत ही कम होता है। ये सॉलिड जो होते हैं ये जैसे मैं इसमें बताऊंगा आपको लिक्विड और गैस में किस तरह से विसरण प्रक्रम होता है, परंतु सॉलिड में जो है वो विसरण प्रक्रम बिल्कुल भी नहीं होता है। नेक्स्ट, सॉलिड में जो है वो निश्चित आयतन होता है, निश्चित आयतन। इसके अलावा सॉलिड्स जो हैं इस इनके कणों में बहुत ही अधिक आकर्षण बल होता है। क्यों अधिक आकर्षण बल होता है? क्योंकि आप देख पा रहे हैं कि इसके कण जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा पास-पास हैं और इसके कण आसपास होने से इनमें बहुत अधिक आकर्षण बल होता है, आकर्षण बल। इसके अलावा ये इसमें कणों में जो intermolecular space होता है वो बहुत ही कम होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सॉलिड के बाद हम लिक्विड की, कि लिक्विड स्टेट में किस तरह से होता है। सेकंड है लिक्विड, और इसी के साथ मैं थर्ड भी आपको यही बता देता हूँ कि जो गैस होती है उसमें कण जो है वो किस तरह से होते हैं। तो मैं जल्दी से इसकी भी डायग्राम्स जो है वो ड्रॉ करता हूँ। ये मैंने यहाँ पर डायग्राम ड्रॉ कर दी है जिसमें आप देख पा रहे हैं कि ये लिक्विड की डायग्राम है और ये गैस है। तो इसमें आप ध्यान से देखेंगे कि जो लिक्विड में जो पार्टिकल्स हैं, मीन्स कण हैं, वो उनके बीच में रिक्त स्थान ज़्यादा है, परंतु गैसेस के केस में जो कण है उनमें बहुत ही ज़्यादा रिक्त स्थान है। इसके अलावा ये जो द्रव होते हैं, मीन्स कि लिक्विड हैं, इनका आकार जो है वो निश्चित नहीं होता है, आकार निश्चित नहीं होता है, परंतु इनका आयतन जो है वो निश्चित होता है, निश्चित होता है। मीन्स कि एक फिक्स्ड आयतन है। इसमें मैं यहाँ लिख देता हूँ ये निश्चित आकार नहीं होता। क्यों नहीं होता है? क्योंकि लिक्विड क्या है कि आप इनको जिस भी बर्तन में या डालते हैं ये उसी का आकार जो है वो ले लेते हैं। नेक्स्ट अगर मैं इसी में बात करूं लिक्विड के केस में, तो लिक्विड के केस में आप देख पा रहे हैं कि कणों के कण जो हैं वो एक दूसरे के दूर दूर होते हैं और इनके कणों में कम आकर्षण बल जो है वो होता है। मीन सिंपल सी बात है कि कण दूर होंगे तो आकर्षण बल भी उनके बीच में जो है वो क्या होगा, वो कम होगा। और ये जो है लिक्विड ये ऊपर से नीचे की ओर बहते हैं। इसके अलावा इसमें लिक्विड के केस में जो विसरण होता है वो ठोस और गैस में जो है ये आसानी से ये विसरित हो जाते हैं। नेक्स्ट मैं बात करूं गैसेस में कि गैस के पार्टिकल्स किस तरह से होते हैं, तो यहाँ डायग्राम में देख पा रहे हैं कि गैस के पार्टिकल्स में स्पेस जो है वो बहुत ज़्यादा होता है और गैसेस का ना तो निश्चित आकार, ना निश्चित आकार होता है, ना ही इनका निश्चित आयतन होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ना इनका निश्चित आकार होता है, ना ही गैसेस का जो है वो निश्चित आयतन होता है, और ना ही ये दृढ़ होते हैं, बल्कि ये क्या होते हैं, ये गैसीय हो होते हैं।
अब मैं अगर इन में गैसेस में विसरण की बात करूं तो गैसेस में जो है वो विसरण बहुत ही ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा विसरण होता है गैसेस के केस में। इसके अलावा गैसेस में कण जो हैं वो इनके बीच में ये कण जो हैं वो दूर दूर होते हैं और इनमें जो है आकर्षण बल बहुत ही कम होता है, या यूँ कहें कि आकर्षण बल जो है वो ना के बराबर ही होता है गैसेस के केस में, और ये गैसेस जो हैं वो किसी भी दिशा में बह जाती हैं। तो ये तो बात की हमने सॉलिड, लिक्विड और गैस की जो ये थ्री स्टेट्स होती हैं। अब इनके बीच में जो क्या मेन डिफरेंसेस होते हैं मैं जल्दी से आपको वो भी बता देता हूँ कि कौन-कौन से इस इनके बीच में डिफरेंसेस होते हैं। तो ये मैंने पहले से ही राइट डाउन कर रखे हैं। ये ठोस मीन सॉलिड, द्रव लिक्विड और ये गैस। तो आकार निश्चित आकार होता है, इनका निश्चित आकार नहीं होता है। इनको जिस बर्तन में डालते हैं ये उसी का आकार ले लेते हैं और गैस का भी निश्चित आकार नहीं होता है। संपीड्यता, नगण्य संपीड़ता मीन्स कि ये बिल्कुल भी संपीड़ित हम इनको नहीं कर सकते हैं। द्रव जो है इनका आयतन फिक्स्ड होता है, निश्चित होता है और इनके संपीड्यता के कारण इनका आकार बदल बदलता है। गैसेस की संपीड्यता बहुत अधिक होती है, इसलिए आप अपने घरों में जो एलपीजी सिलेंडर यूज़ करते हैं उसमें भी गैस को संपीड़ित किया गया होता है। दृढ़ता, ये डिफरेंसेस मैं आपको पहले भी जो है वो बता चुका हूँ, तो आप इनको जो है यहाँ से ईज़िली कर सकते हैं। ये मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं सारे, आप यहाँ से इनको आसानी से कर सकते हैं। इसी तरह जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो भी जो है वो आसानी से यहाँ से कर सकते हैं इनको ईज़िली। आप देख सकते हैं कि किस तरह से सॉलिड, लिक्विड और गैसेस में कौन-कौन से डिफरेंसेस हैं। मैंने वन बाई वन जो है ये एट डिफरेंसेस नोट डाउन किए हुए हैं, तो आप आसानी से इनको कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you.